अलो गाइज आज मैं आपके साथ शयर करूंगी पॉटल डेक और फेले हम एक पॉटल ले लेंगे इस पॉटल को हम टीशु पेपर से कवर करेंगे इसलिए करेंगे क्यूंकि अगर हम इसको ड्रेख ली कलर अपलाई करेंगे तो कलर जो है वह अच्छे से स्टिकनी हो इसके बाद हम लेंगे malted clay, clay में दो हमें ये पार्ट मिलते हैं, एक softner और एक hardner होता है, इन दोनों को mix करके हम clay से पत्री रची लाएंगे लिपन आठ एक कुछराती आठ है, यह यहां का traditional आठ है, ज्यादा इस आठ को कच के एरिया में ज्यादा पुतर बनाया जाता है, इस लिपन आठ में जो है mirrors का यूज किया जाता है, और वहां की जो मिट्टी है का चेरिया की उसको यूज किया जाता था पहले, बट अब जो है वैसी मिट्टी तो मिलती नहीं है, तो clay का यूज करके हम वैसा design बनाएंगे, मैं pencil से यहां पे line draw कर रही हूं, जिससे हमें जो outlining है, कि कहां कहां हमें clay को apply करना है, वो हमें easily पता चल जाएगा, इससे हमें कोई जाने को अब जाएगा, जाने को जाएगे, मैं जाएगे, जाने कोई यह क्ले का पांट चो है वो रेडी हो चुका है है अब इसके बाद हम इसपे करेंगी color apply firstly मैं सोच रही हूँ कि मैं इस पे multi color करूँ तो जो जो दिमाग में आता चायेगा वैसे वैसे मैं color करती जाऊंगी आब भी आपको जो जैसा color प्रसंद हो आप एसा करिये का मैं यहाँ पे अलग लग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स जो हैं वो अपलाई करने वाली हूँ आपको अगर मेरी वीडियो थो लाइक और सब्सक्राइब जुरूर करियेगा और कमेंट करके बताईएगा कि यह बॉटल आड़ आपको कैसा लगा और आप किस टॉपिक पे आगे वीडियो चाहते हो मैं वैसी वीडियो आपके लिए लेके आगूँगी इस पे मैं डिफरेंट कलर्स अपलाई कर रही हूँ अभी मैंने ओरेंज कलर किया है और मैं कुछ मिक्स अप करके कलर्स करूँगी क dönसा शीर किस अचिंगरों आपके आपके बाऊने करूँगी आपके का बाऊने धर्टभरों गिएोск आपके ढिए घरा कहले हो क? क अ knowing पूरा जाचानी आप। इस पार्ट खठम हुआ अब इसके बाद मैं जो क्लेव वाला पार्ट है इस पे मैं ब्लैक कलर अप्लाई करूंगी अप्लाई करने के बाद इसके लगाए जाएंगे मीरर और इसके बाद मैं मीरर अप्लाई करूंगी अप्लाई करने के बाद आप इसका फाइनल लुक देखिएगा कितना ब्यूटिफुल आता है अप्लाई अप्लाई झाल झाल झाल